Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। शब्दकोश से आज का शब्द है vaimanasya. शब्द है, ठीक से बोलेंगे vaimanasya. इसका अर्थ क्या होता है? मनमुटाव, रंजिश या वैर। किसी से हमारा, जैसे कोई हमारी फीलिंग मिलती नहीं, हमारे विचार नहीं मिलते, तो हमारा थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा हो जाता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो वो क्या, वो फीलिंग जो होती है उसको हम बोलते हैं vaimanasya, यानी किसी से मनमुटाव हो जाना, किसी से रंजिश। कभी-कभी तो लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा बुरे हो, बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो और साथ ही वैर हो जाना। तो ये सभी क्या कहलाता है? फीलिंग। ये एक फीलिंग है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये vaimanasya यानी कि किसी से मनमुटाव हो जाना, यानी कि फीलिंग्स का, हमारी विचारधाराओं का ना मिलना और उससे हमारा लड़ाई झगड़ा हो जाना। इसका व्याकरण परिचय है, ये एक पुल्लिंग शब्द है और संस्कृत है। तो जैसा कि हमने बताया कि ये एक फीलिंग है, अर्थात ये भाववाचक संज्ञा है, पुल्लिंग है। vaimanasya संस्कृत भाषा से हिंदी में लिया गया है, तो ये एक तत्सम शब्द कहलाएगा। इसके पर्यायवाची क्या रहेंगे? अनबन, मतभेद, विरोध, असहमति, झगड़ा, तकरार, विवाद। यानी कि किसी भी, अब ये क्यों होता है, हमारी जब विचारधारा किसी से मिलती नहीं तभी हमारा लड़ाई झगड़ा होता है, मतभेद होता है, रंजिश होता है। तो वो क्या है ना, ये जब चीज़ें नहीं होती तभी होता है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ों का मतलब यही हुआ। vaimanasya मतलब अनबन, मतभेद, विरोध, असहमति, झगड़ा, तकरार या विवाद। अब आते हैं इसका विलोम। अब यहाँ तो हमारा हो गया कि हमारा किसी से मन मुटाव, लेकिन अब किसी से हमारा मेल मिलाप हो जाए, हमारी विचारधारा मिल जाए तो हमारा बेस्ट फ्रेंड बन जाता है ना। तो वो विचारधारा मिलना की बात क्या हो जाती है, सौमनस्य। क्या होगा उसका विलोम? सौमनस्य। ठीक है, आज का शब्द हमारा रहा vaimanasya, विलोम रहा सौमनस्य। अब इसको हम वाक्य में प्रयोग करते हैं। क्या है, समाज में vaimanasya के कारण सबका नुकसान ही होता है। अर्थात अगर समाज में लड़ाई झगड़ा, मतभेद, ये सब चीजें हों तो क्या होगा, समाज प्रगति नहीं, प्रगति नहीं करेगा, हमारा देश प्रगति नहीं करेगा, तो कहीं ना कहीं हमारा ही नुकसान होगा, डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्टली हमारा नुकसान होगा। तो समाज में ये vaimanasya का भाव नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे किसी का भी भला नहीं होता। फिर है, कौरव और पांडवों, पांडवों के आपसी vaimanasya ने पूरे परिवार को तबाह करके रख दिया। अब देखिए, एक ही परिवार के बच्चे थे कौरव और पांडव, दोनों के बीच लड़ाई हुआ, उनका मनमुटाव हुआ और क्या हुआ, पूरा कौरव, सौ कौरव थे, तबाह हो गए। परिवार के कितने अहम लोग मृत्यु को प्राप्त हो गए, कितना जन धन की हानि हुई, कितने लोग आहत हुए। तो ये कहीं ना कहीं क्या हुआ, दो भाइयों के बीच में जो vaimanasya हुआ उसके कारण पूरा परिवार तबाह हो गया।
तो ये इसका वाक्य प्रयोग था। और आज का हमारा जो शब्द था क्या? वैमनस्य, विलोम था सौमनस्य। इसे अपने शब्दकोश में संभाल के रखिए और आगे जब भी वाक्य लिखिए, कहीं पर भी हिंदी अनुच्छेद पत्र कुछ भी कहीं पर भी कुछ लिखिए, उसे हमेशा इन शब्दों को इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.